Jai Mata Di friends. Today we are going to talk about The Way of the World by William Congreve. William Congreve, an English playwright, uh, and this play was premiered in London in 1700. This is a restoration comedy और उस टाइम पे ये काफ़ी कंट्रोवर्शियल हुई थी क्योंकि इसमें काफ़ी कुछ ऐसे थीम्स हैं जो लोगों ने पसंद नहीं की थी, लेकिन अब रेस्टोरेशन कॉमेडीज़ में से ये एक बेस्ट मानी जाती है। अगर हम इनके कैरेक्टर्स की बात करें तो जो मेन कैरेक्टर्स हैं वो कुछ खास ज़्यादा नहीं हैं और बहुत ही सिंपल तरीके से मैं बताऊंगी फ्रेंड्स, आपको समझ में आ जाएंगी, बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होगे। पहले कैरेक्टर्स की बात कर लेते हैं ताकि सब क्लियर हो जाए। मीराबेल और मिलामेंट, ये मीराबेल प्रोटैगनिस्ट है, मिलामेंट इसकी हीरोइन है, तो ये तो आपको याद ही रहेंगे। तो मीराबेल जो प्रोटैगनिस्ट है ये मिलामेंट को लाइक करता है और मिलामेंट हीरोइन जो है ये भी मीराबेल को लाइक करती हैं। फेनॉल जो है वो लेडी विस्फोर्ट की डॉटर जो है, जो फेनॉल के नीचे आप देख सकते हो मिसिज एराबेला फेनॉल करके लिखा हुआ है, तो मिसिज फेनॉल भी कहा जाता है इनको play के अंदर। तो फेनॉल की ये वाइफ है मिसिज एराबेला फेनॉल, ये लेडी विस्फोर्ट की बेटी हैं। और इससे पहले अगर हम बात करें फेनॉल की वाइफ बनने से पहले ये एक विडो थी और बाद में इन्होंने फेनॉल से शादी की थी। इन बिटवीन इसका मीराबेल से भी अफेयर था, वो हम play में बात करेंगे। जो फेनॉल है इसका भी अफेयर मिसिज मारवुड से है, अ सीक्रेट अफेयर, मतलब किसी को भी नहीं पता, कुछ लोगों को पता है, तो वो हम play में देखेंगे। मिसिज एराबेला फेनॉल जो हैं वो जैसा कि मैंने बताया कि मिराबेल से एक टाइम पे इसका अफेयर रहा है और अभी जस्ट ये फ्रेंड्स हैं play में। मिसिज मारवुड की बात करें तो वही हैं ये जिनका मिस्टर फेनॉल के साथ में अफेयर चल रहा है, a secret affair. Lady Wishfort की बात करें तो लेडी विस्फोर्ट जैसा कि अभी हमने बात की थी कि ये मिसिज एराबेला फेनॉल की मदर हैं और इन्हीं के साथ में मिलामेंट रहती हैं। कहने का मतलब ये है कि मिसिज एराबेला फेनॉल की कजिन है मिलामेंट। ओके, तो लेडी विस्फोर्ट जो हैं वो मिसिज एराबेला फेनॉल की मदर हैं और मिलामेंट की गार्जियन हैं और ये जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में बताया था मिराबेल से लव करती हैं, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनकी वजह से मिलामेंट को लेडी विस्फोर्ट की विश से ही, जैसा इसका नाम है विशफोर्ट, तो इसी की विश से इसको शादी करनी पड़ेगी, अदरवाइज इसके जो सिक्स थाउजेंड पाउंड्स हैं वो उसे नहीं मिलेंगे। सर विलफुल विटवुड की बात करें तो ये लेडी विस्फोर्ट के नेफ्यू हैं और जो मिलामेंट के हैंड के एक मतलब इसकी तरफ से and her choice as a suitor for Milament's hand, ये शादी करवाना चाहती है मिलामेंट की सर विलफुल विटवुड से। मिलामेंट को और भी लोग लाइक करते हैं, मिराबेल को भी करते हैं, जैसे कि मिसिज मारवुड भी मिराबेल को लाइक करती हैं।
और वेटवेल की बात करें तो वेट वेल जो है वो मीराबेल का सर्वेंट है। मिराबेल जो है इनके साथ वेट वेट विटवेल के साथ में मिलकर कुछ प्लान करते हैं और वेटवेल ही है जो बाद में सर रोलैंड बनते हैं। ये ट्रिक करते हैं लेडी विस्फोर्ट को, क्योंकि लेडी विस्फोर्ट काफ़ी ओल्ड एज है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि लेडी विस्फोर्ट की बेटी जो है मिसिज एराबेला फेनॉल, इसकी शादी हो चुकी है तो ऑफ कोर्स ये एज्ड तो हैं ही, लेकिन अभी भी ये शादी करना चाहती हैं। फॉयबल नाम का जो लास्ट कैरेक्टर है ये मैं बता देती हूँ, लेडी विस्फोर्ट की सर्वेंट हैं और जो वेटवेल से शादी करती हैं, ये भी मीराबेल का प्लान होता है। तो आपको बहुत कुछ इसमें समझ में आ गया होगा कैरेक्टर्स में। और हम अब प्ले की बात करेंगे तो आपको बिल्कुल ही क्लियर हो जाएगा फ्रेंड्स। सो हम स्टार्ट करते हैं हमारा प्ले। तो इस प्ले में जैसा कि जो कुछ मैंने कैरेक्टर बताते वक्त बताया है, वैसे ही कुछ और इंसिडेंट हैं जो हमें पहले से ही पता होने चाहिए। जैसे कि एराबेला की पहले शादी हो चुकी थी, जैसा मैंने बताया वो विडो थी। इनके जो पहले हस्बैंड थे वो लैंग्विश थे और इन्होंने मरने से पहले इनके लिए काफ़ी कुछ छोड़ा था, इनके लिए फॉर्चून छोड़ी थी। फिर जो मिसिज मिराबेल का जो सीक्रेट अफेयर एडवर्ड मिराबेल जो हैं वो मिसिज एराबेला फेनोल के साथ में सॉरी स्टार्ट होता है और स्टार्ट होता है, लेकिन बाद में हम ये देखते हैं कि वो जो अफेयर है वो एंड कर देता है कौन, मीराबेल ही कर देता है, क्योंकि उसे लगता है कि कहीं हो सकता है कि मिसिज एराबेला जो हैं वो कहीं ना कहीं प्रेग्नेंट हो गई तो उसके लिए प्रॉब्लम हो जाएगी, तो वो उसी के कहने पर मिस्टर फेनॉल से शादी कर लेती है। अब हम देखते हैं कि लेकिन उसके बाद में भी अगर जो एराबेला है वो फेनॉल से शादी कर लेती है, उसके बावजूद भी मीराबेल के साथ में उसकी फ्रेंडशिप बनी रहती है। अब उसके बाद में क्या होता है कि मीराबेल जो है वो जो मिसिज फेनॉल की जो कजिन है मिलामेंट, उसको लाइक करना शुरू कर देता है, जो कि मिलामेंट जो है वो अपनी आंट के साथ में रहती है, मिसिज विशफोर्ट के साथ में, लेडी विशफोर्ट जो है। अब यहाँ पे विशफोर्ट का जो फेवर है उनकी मैरिज के लिए वो बहुत ज़रूरी है, मतलब कि मीराबेल और मिलामेंट की शादी के लिए, क्योंकि अब उसके जो अगर वो उसके खिलाफ जाकर शादी करती है तो उसे उसकी डॉरी के पाउंड सिक्स थाउजेंड नहीं मिलेंगे, तो इसलिए भी वो उसके खिलाफ जाकर शादी नहीं कर सकती है। और अगर देखा जाए तो जो लेडी विशफोर्ट है वो लाइक नहीं करती है मीराबेल को। मीराबेल को इसलिए लाइक नहीं करती है क्योंकि मीराबेल फ्लैटर करता था विशफोर्ट के साथ में, लेडी विशफोर्ट के साथ में। बाद में उसे पता चलता है मिसिज मारवुड की वजह से कि जो मिराबेल है वो एक्चुअल में लेडी विस्फोर्ट में इंटरेस्टेड नहीं होता है, वो मिलामेंट में होता है और ये चीज़ जब उसे पता चलती है तो वो उसे हेट करने लग जाती है। इस वजह से वो उससे शादी नहीं करवाएगा। यहाँ पे हम मिसेस मारवुड का जो कैरेक्टर है वो काफ़ी नेगेटिव है, ये फेनॉल के साथ में मिलकर, और ये फेनॉल की ही मिस्ट्रेस है, इनका सीक्रेट अफेयर है। तो ये दोनों ही इस प्ले में प्लानिंग करेंगे, फेनॉल और मिसेस मारवुड। तो मिसेस मारवुड जो है यहाँ पर वो लेडी विस्फोर्ट और मिसेस एराबेला फेनॉल दोनों की ही फ्रेंड है, मिसेस फेनॉल की और लेडी विस्फोर्ट की। अब हम जो प्ले स्टार्ट होता है उसकी फ़र्स्ट नाइट की बात करते हैं। उस उस नाइट को यहाँ पर लेडी विस्फोर्ट ने अपने यहाँ पे पार्टी रखी थी कैबल नाइट क्लब में। यहाँ पे मिराबेल वहाँ पे जाता है और वहाँ पर जो लेडी विस्फोर्ट है वो उसकी काफ़ी इंसल्ट करती है। मिलामेंट भी वहीं होती है लेकिन वो कुछ नहीं कहती है। मिराबेल को ये सब कुछ बहुत बेकार लगता है और वो सोचता है कि उसे कुछ प्लान करना पड़ेगा ताकि लेडी विस्फोर्ट उनकी शादी को एक्सेप्ट कर ले। इसके लिए वो फॉयबल और जो उसका नौकर है वेटवेल, मिराबेल का जो नौकर है उसके साथ में बैठकर कुछ प्लानिंग करने की सोचता है। ये सब कुछ चल रहा था। दूसरी तरफ़ फेनॉल जो है उसका जो अफेयर होता है, तो यहाँ पर उसका अफेयर जो होता है वो मिसेस मारवुड के साथ में होता है फेनॉल का। और लेडी विस्फोर्ट जो है वो मीरा सॉरी मिराबेल जो है वो इकलौता इंसान ऐसा होता है जिसको ये सब कुछ पता होता है, तो वो ये चीज़ फेनॉल को बता देता है कि उसे सब कुछ पता है कि मिस्टर मिसेस मारवुड के साथ में क्या चल रहा है उसका। मीराबेल के अलावा घर के जो नौकर होते हैं, फोएबल जैसे जो पर्सन होते हैं, उनको इस अफेयर के बारे में पता होता है, लेकिन मिसेस मारवुड जो है वो उन्हें मुंह खोलने नहीं देती है। ये सब कुछ जो हमें सबसे सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं। अब जो जो फर्स्ट नाइट का इंसिडेंट है वो भी हमने डिस्कस कर लिया है। अब हमारा जो प्ले है वो स्टार्ट होता है। मेरा इसमें स्टार्ट होते ही मीराबेल जो है वो वेट वेट कर रहा है अपने सर्वेंट का, वेटवेल का, क्योंकि वो उसके प्लान के अकॉर्डिंग फोबल से शादी करके आने वाला है। तो वो दोनों शादी करके आएंगे। तब तक वो उसी टाइम पे वहां पर जो मीराबेल है वो फेनॉल अपने एनिमी के साथ में कार्ड्स खेल रहा होता है। मीराबेल जो है वो फेनॉल को ये सब कुछ बता देता है, जैसा कि मैंने बताया कि उसका मारवुड के साथ में अफेयर चल रहा है, ये चीज़ मीराबेल को पता होती है। और यहाँ पर वो ये भी बताता है कि वो मिलामेंट को लाइक करता है, तो फेनॉल कहता है कि तुम्हें उससे शादी कर लेनी चाहिए।
ये सब कुछ चीज़ें चल रही होती हैं। मीराबेल जो है वो ये देखता है कि किस तरीके से वो प्लान को बनाए ताकि वो मिलामेंट से शादी कर सके। तो वो सर रोलैंड नाम से अपने ही नौकर वेटवुड को तैयार करता, वेटवेल को, सॉरी, तो वो कहता है कि तुम उसके अं, मेरे अंकल बन जाओ। तो वो जो वेटवेल है वो मीराबेल का अंकल बनता है सर रोलैंड के नाम से, ताकि वो जो लेडी विस्फोर्ट को है वो वो उससे शादी कर सके लेडी विस्फोर्ट से। तो ये सब कुछ चल रहा होता है, साथ ही साथ में वो ये सारा कुछ देख रहा होता है। तो मीराबेल का जो अब प्लान है वो ये है कि मिसिस फैनोल और जो जो ये सारा कुछ प्लान होता है, ये सारा कुछ सुन मिसिस फैनोल को और फोइबल को भी पता होता है और ये दोनों डिस्कस कर रही होती हैं। उसी टाइम पे जो मारवुड है वो उनका प्लान सुन लेती है। मारवुड जो है वो ये सारा प्लान जाकर फेनोल को बता देती है, क्योंकि जो मारवुड, मिसिस मारवुड है और फेनोल है, ये नहीं चाहते हैं कि मीराबेल और मिलामेंट की शादी हो। तो क्योंकि कहीं ना कहीं मिसिस मारवुड भी मीराबेल को लाइक करती थी, तो ये सब कुछ वो जाकर फेनोल को बता देती है। अब फेनोल एक प्लान बनाता है जिससे कि वो मीराबेल को और लेडी विस्फोर्ट को, इन सबको इनकी लाइफ ख़राब कर सके और इनको ब्लैकमेल कर सके। अब विस्फोट के घर पे क्या हो रहा होता है कि मिलामेंट है वो मीराबेल का प्रपोजल जो है वो एक्सेप्ट कर लेती है और वो जो बिल्फुल जिससे कि उसकी जो आंट है लेडी विस्फोर्ट शादी करवाना चाहती है, उनका प्रपोजल वो रिजेक्ट कर देती है और वो ये कहती है कि वो शादी करेगी तो मीराबेल से करेगी। अब क्या होता है, दूसरी तरफ मारवुड और फेनोल जो हैं वो अपना जो प्लान है वो स्टार्ट कर देते हैं। वो ये उनको ये सब कुछ पता चल जाता है कि किस तरीके से फोबल जो है उसने उसे वेट वेल से शादी की, वही जो है वो सर रोलैंड बनकर ये सब कुछ कर रहा है, ये सारी आइडेंटिटी वो रिवील कर देते हैं और फैन इस वजह से वेटवेल को अरेस्ट कर लिया जाता है और उसके बाद में लेडी विस्फोर्ट को वो डराते हैं, मतलब फेनोल डराता है कि वो सारी जो उसकी फॉर्चून है वो सारा कुछ उसे दे दे, फेनोल को दे दे, मतलब कि वो मिलामेंट की भी जितनी प्रॉपर्टी है, क्योंकि मिलामेंट वैसे भी उसकी मर्जी से शादी नहीं कर रही है क्योंकि वो मीराबेल को लाइक करती है, और साथ ही साथ में वो अपनी प्रॉपर्टी भी दे दे। तो ये सब कुछ करके और वो उसे ब्लैकमेल करता है। अब यहाँ पे क्या होता है कि साथ ही साथ में वो ये भी कहता है कि मिसेस एराबेला फेनॉल जो है, जो उसकी बेटी होती है लेडी विस्फोर्ट की, वो ये भी कहती है कि मुझे सब पता है कि इसका मैराबेल से अफेयर चल रहा था और तुमने मेरे साथ में इसी, इसकी शादी करवा दी, तो मैं ये सारा कुछ मैं सबको बता दूंगा और जिससे तुम्हारी फैमिली की बहुत बदनामी होगी। इसके एवज में वो विस्फोट से सारा कुछ जो उसका फॉर्चून है वो मांगता है और साथ ही साथ में ये भी कहता है कि उसकी परमिशन के बिना लेडी विस्फोट शादी भी नहीं कर सकती है। दूसरी तरफ देखते हैं कि मिसेस विस्फोट जो है अब वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है क्योंकि जो मिस्टर फेनॉल है वो उसे ब्लैकमेल करता है और अब वो सोचती है कि क्या किया जाए। अब वो ये कहती है कि मिलामेंट को कि एटलीस्ट तुम तो मेरी मर्जी से शादी कर लो, एटलीस्ट तुम विलफुल विटवुड से शादी कर लोगी तो तुम्हारी प्रॉपर्टी तो बच सकती है, एटलीस्ट तुम्हारे सिक्स सिक्स थाउजेंड पाउंड्स तो बचेंगे। तो वो ये सब कुछ कहती है और ये कहती तो वो भी एग्री हो जाती है और उसकी एंगेजमेंट भी हो जाती है सर विलफुल विटवुड से मिलामेंट की। अब यहाँ पे सब कुछ उसको खोता हुआ नजर आता है, विस्फोट को ऐसे लगता है कि अब सब कुछ खत्म हो जाएगा। अब यहाँ पर मीराबेल सामने आता है और मीराबेल कहता है कि मैं तुम्हारी हेल्प कर सकता हूँ अगर तुम चाहो तो, लेकिन इसके बदले में तुम्हें अगर इन सबसे मैंने बाहर निकाल दिया तो तुम मिलामेंट से मेरी शादी करवाओगे। अब यहाँ पे इन सबसे बचने के लिए लेडी विस्फोट इन सब के लिए हाँ कर देती है। फिर वो वहां पर फोबल और इन सबको बुलाता है नौकरों को और रिवील कर देता है कि फेनॉल और मिसिस मारवुड का अफेयर चल रहा है, इस सीक्रेट अफेयर। तो विस्फोट सोचती है लेडी विस्फोट की इससे तो कुछ होने वाला नहीं है, मतलब ये कौन सी बड़ी बात है, तो लेकिन हमें जो ब्लैकमेल कर रहा है मिस्टर फेनॉल उससे उसका क्या होगा। तो यहाँ पे मीराबेल उसे बताता है कि ये एक और चीज बताता है वेटवेल को बुलाकर कि उसने किस तरीके से जब मीराबेल से शादी सॉरी एराबेला से शादी की थी उस टाइम पे उसने जो एराबेला थी उसने अपने जो पहले जो हस्बैंड की प्रॉपर्टी थी लैंग्वेज की वो सारी प्रॉपर्टी मेरे नाम कर दी थी, मतलब मीराबेल के नाम पे कर दी थी, क्योंकि कहीं ना कहीं उन्हें लग रहा था कि मिस्टर फेनॉल जो है उससे शादी इसीलिए कर रहा है ताकि वो उससे पैसे, क्योंकि उसके पास पैसे हैं और कभी भी उससे चीट कर सकता है। तो इन सब से बचने के लिए उसने जो था ये सारा कुछ प्लान किया था कि वो सारी प्रॉपर्टी जो थी वो मीराबेल को दे दी थी शादी से पहले एराबेला ने। तो इसका मतलब एराबेला की प्रॉपर्टी तो मिस्टर फेनॉल की नहीं हो सकती थी।
क्योंकि वो और फिर अगला जो प्लान है वो मीराबेल ये भी बताता है कि इस तरीके से वो उसकी फॉर्चून नहीं ले सकता, क्योंकि वो सारी फॉर्चून जो है वो जो एराबेला की थी वो उसके पास में है। अब ये सारी चीज़ें क्लियर हो जाती हैं। दूसरा दूसरी तरफ अगर मेलामेंट की शादी मीराबेल से हो जाती है और इसमें लेडी विस्फोट अगर राजी होती हैं तो उसकी प्रॉपर्टी भी नहीं मिलेगी, तो इन सबसे वो बाहर आ जाएंगी। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें जो हैं वो क्लियर हो जाती हैं। और जो at the last of this play कि इसमें क्या होता है कि फेनॉल और मारवुड जो हैं उनका जो प्लान है वो काम नहीं करता है। मिसिस फेनॉल और जो विस्फोट है उनकी जो फॉर्च्यून है और रेपुटेशन है वो मिराबेल के थ्रू बचा ली जाती है। सर विलफुल जो है, जो उसकी एंगेजमेंट हो चुकी थी मिलामेंट से, वो इन सब से हट जाता है। और अब जो है लेडी विस्फोट जो कि शादी के लिए रेडी हो चुकी है मिराबेल और मिलामेंट की, तो वो सारा कुछ वो एक्सेप्ट कर लेती है कि वो शादी के लिए तैयार हो जाती है। और एट the end जो मीराबेल है वो एराबेला को सारी उसकी जो भी प्रॉपर्टी थी जो उसने मीराबेल को दी थी शादी से पहले वो वापस कर देता है, ताकि वो कभी भी वो ये चाहता है कि एटलीस्ट वो फेनॉल को कंट्रोल करने के लिए ये सारा कुछ उसके पास ज़रूरी है, ताकि वो उसे परेशान ना कर सके। सो, ये हमारा जो play था The Way of the World. Hope you like it. If you like it please hit the thumbs up button. Please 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 subscribe the channel. Put your views and suggestion in comment section. So thank you.